मैं आभारी हूं भारपोन न्यास की जिसने मुझे कुछ आज के समय के कुछ महत्पोन कभियों के साथ ये काउप वाट का वोका दिया रहे हैं मेरी पहली कविता है अभी नहीं पेट्रोल पंप पर मिला गए एकदम तपाग से उसकी आँखों में अपने पन की चमक थी अपना पा इतना गहरा था कि आप अरीचे जटाती भी तो कैसे कहती हैं आप भाई साथ ठीक बाल बच्चे मज़े में वह एक सांस में पूछ जाता है कई सवाल जवाब में मुस्करा भर देती हूँ मैं कहती हूँ सब ठीक है पूरी कोशिश करती हूँ कि इन बातों से पहप्यार का कोई सिरा मेरे हाथ आ जाए ताकि आगे बढ़ा सकू इस बादचीत को भरे ही और चारिकता के नाते उसके चेहरे पर उच्चुपता है वह मुझसे भी कुछ सुनना चाहता है अब वह वैदर वो चला रहे हैं मेरी मुस्कुरा कुछ और चौड़ी हो गई है इस बीच मन में लगातार जारी है उसे पहचानने की कोशिश कोई पुराना सह कर्मी भाई का कोई दोस्त या पुराना परोशी आखिर कौन है यह जो इतने तबाक से मिल रहा है इस अजनवी होते जा रहे है शहर में जो सचमुष जानना चाहता है मेरी कैफियत मन के लेती हूं चेहरे पर जलकने से उसमें खोल दिया है बातों का पिटारा चोटी बेटी का दाकिला मां की विमारी भाई की बेरुद्जारी कहते कहते अचानक खामोश हो गया है बड़ शायद कुछ याद आया है अचानक यह तमाम कोशिश के बाउजूर शायद जलत ही गई बेरुकी मेरे चाहरे पर बातों के सिलस्रे को बीच राह रोक कर वह विदा लेता है अच्छा जी फिर मीरेंगे अपने उम्र के चार दर्शक के समूचे अनुभव को एक अभिलान परत मुस्कान में बदल कर मैं भी खहती हूं जी जरूर अगली तविता है माता कमरा बहु जिसे रंग सके मंचाहे रंगों से लगा सके मंचाही तस्वीरें बरसात में बादर उतर सके जिसमें और सर्द्यों में कोहरा दुबग सके उसकी रजाई के फितर स्वार्थी कहे जाने का जोखिम उठाते हुए भी उसमें कभी नहीं चिपाई कम्रे की चाः बज़े में हर बार मिला उसे एक ही जवाब कि पूरा धर की तो तुम्हारा है उस भरे पूरे धर में जिसे बताये गया उसे उसका वह रही पिता भाई और जीवन साथी के साथ उम्र के आखरी पड़ाओं में पूरी हुई है उसकी इच्छा घर के जिस पूजा कश्वे ज़्यादा तर समय बिताती है बच्चे कहते हैं उसे मा का कम्रा अगली कविता है मरने के बाद नित्यू के बाद भी जीवन है इस यकीन से भरे हुए भोग सारे लोग हैं आसपास जीवन के हर इसाफ किताब को अगले जनम पर छोड़ देते हैं और पाज आते हैं तातकालिक राहत जिसका कोई नहीं उसका उपर वाला है यह वाक्र ना हो तो जीना मुश्किल हो जाए उनका मरने के बाद कुछ सुब जाएंगे तो कुछ जनक कुछ नर्प जाएंगे तो कुछ दोजख लेकिन कुछ हम जैसे भी हैं जो यहीं खात में मिलकर खात हो जाएंगे और किसी फूल के लिए खात बर जाएंगे अग्री तनिता हैं कुछ बाते हैं कुछ कहानियां हैं जिनको लिखना है कुछ कमिताएं हैं जिनको कहना है कुछ लोग हैं जिनको गले लगाना है कुछ और लोग हैं जिनसे सवार करने है एक देश है जिससे बहुत प्यार है इतना की रहमान जब गाते हैं ये जो देश है तेरा स्वधेश है तेरा तो मन भर-भर आता है सची तो है ये वो बंधन है जो कभी तूट नहीं सकता और क्या क्या और भी लोग होंगे जिनकी आखें फिल्मी गारों से भी जाती होगी और क्या जो हस्ते होंगे ऐसे गाने सुनकर वो भी इसी देश के नाग दिन ठकने नहीं देता, बड़े तालाव में इतना पानी है, कोई एडिया डुगो कर बैठा होगा, कोई डूब जाने के मनसुदे बांधा होगा, वो भी इसी देश में रहते हैं, और मैं भी. अगली तनता है माली, किसी सम्वेदन शील प्रेमी की तरह स्ने में भीगा है उसका देखना, एक कलाकार की तरह असेमी धहर है उसके भीगा, उसकी चुवन में नाजुकी, सरहत पर तैनाद सैनिक की तरह चोकरना है वे, शायद ही कभी जपकती है उसकी आखे, मैंने कभी नहीं देखा उसे हरबड़ी हुए, मैंने कभी नहीं देखा उसे खीशते हुए, मैंने देखा उसे फूलों से प्यार करते, जैसे मा प्यार करती है अपने बच्चे से, डाल पर लगे फूलों को आस्वस करती है उसकी मोजुगी, कि अकेले नहीं है वो, कि मनु के मां के कमरे में सब कुस था सिवाए एक खिर्की के कमरे में घुसने के बाद कैद हो जाती थी मां एक अदगी दुनिया में मा कहती थी उसे कमरे में खिर्की चाहिए ताकि कमरे में आ जा सके ताजा हवा दिख सके सड़क पर आते जाते लोग जहां से बहा जा सके मा का अपिला पन खिर्की नहीं थी केवल खिर्की की चाह थी खिर्की के लिए मा की चाह देखकर लगता शायद हो मा का सुपन रोग की रा थी या शायद उसकी यादों का दर्वाजा बन कमरे के बाहर से छन छन कर आ ही जाती थी कुछ आवाजे किसी नई बहू का हसना इस्कूल जाती बच्चियों का अपना पाड दोराना टहले निकली औरतों की बदकुचन मा को शोली थी इन बेचैरा आवाजों को सुनकर और चारा भी क्या था बिना खिड़की वाला मा का कमरा एक गहरा कुवा था जिसमें पाली नहीं था मा ना रोगती थी ना जिन्दा रहती थी अगली कविता है दादी की याद उर्फिस्ट मचली का क्या नाव है दुबली पतली क्रिशका है दादी को मैंने हमेशा बुड़ा देखा मेरे मन में उनकी कोई और तस्वीर बन ही नहीं पाती लेकिन अम्मा बताती है कि अपनी जवाले में बहुत खुबसूरत थी दादी मा की एकलोती संथाल ब्याही गई लाके के बड़े जमिदार परिवार में किशोरा वस्ता खत्म नहीं हुई थी कि हवेली की बड़ी बहु और इस तरह परिवार की इज़त में बदल गई दादी गुडियों से खेलने के दिनों में कमर में लटता है चावी का चल्ला दादी डोलती रहती पूरी हवेली में घर काम से लेकर बनिहारों की इसाब किताब तर सब रहा दादी के ही जिम्में बताते हैं लोग कि पहले से ही पहलवानी मेरे में बाबा पहले से जादे बेफिकर हो गए थे दादी के आने के बाद अब बस अखाड़े तक ही थी उनकी दुनिया बाबा की इस बेरुखी के बाउजूर कभी किसी से शिकायत नहीं की दादी ने करती भी किससे आखी घर में सबसे बढ़ी थी गाउं की बनी हाल इनों से लेकर घर काउं बाली तक सबके सुब दुख की साथी थी दादी यशायद वही थी दादी का सहारा दादी की रसोई के दर्वाजे खुले थे इन सकी सहनियों के लिए दादी के पसंदीदा मचली के वेंजनों से महता रहता था आंगल मा बताती है कि जब मैं पेट में थी बाबा कुली लिया कैंसर में इसके साथ ही चली गई दादी के जीवन के आखरी खुशी भी विद्वा होने के बाद वह नहीं खा सकती थी अपनी पसंदीदा मचली अगले 20 सालों तर यानि जब तक रही जब तक गिंदा रही दादी कभी नहीं ले पाई मचली का स्वाद बस हमें सुनाती रही मचली के पीस से रोगु का स्वाद मांगों की जोलदार सबजी और टेगर के काटे की चुगन खजिक्र होता उनकी बातों में जब बूरी तर बिमार पड़ी दादी और करीब आई चला-चली की वेला अजीव याचना थी उनकी आँखों में और स्वर में विजेत अनुरोद गर मचली खाना चाहती दी दुविदा में था पूरा परिवार आखिर कार भुआ भवे आये जाए कच्चे केले की लंबी फाखों को काट कर तला गया सरसों के पेल में और सरसों के ही मसाले में बनाये गया मचली की तरह चक कर जीमा दादी ने उस रात जो उनकी जिन्दगी की आखिरी रात बनी सोने से पहले मा को खूब आशुच दिया इतना बड़िया बोच जो मिला था वर सो बार मुझे आख भी याद है उनकी कही आखिरी बात बड़ा नेक भोच करें लुब हो गिया बाके मचली के नावगा है मैं आखिरी तो इता है मैन एक बर्ग सड़क के बीचों बीच लगा है चितावनी लिखा एक बोड मैन एक बर्ग आदमी काम पर है सदियों से आदमी काम पर है उनकी किये सारे काम पीट और कारे से मकार मनाए लेकिन अपनी सुविधा से भूल गए कि आउर्टों ने अपने खून और पसीना से उसे धर बनाया लेकिनन फर्क होता होगा काम करने और बोज उठाने में काम किया आदमियों ने और बोज उठाया अरतों ने परिवार की इज़त का बोज, गर्ब का बोज और फिर गिरस्ती का बोज भी आदमियों ने जंग लड़ी लेकिन केवल अरते ही हारी नीम अधेरे में काम कर रहे आदमी के लिए भूमबती बली अरते कड़ी धूप में काम करते आदमी के लिए पेर की च्छाओ और ठंडा पानी हुई औरते पाशान कालिन शेर्फित्रों में भी दर्ज हुए आदमी ही शिकार करते, मंदल बजाते, नासते, ठके हुए आदमी का मनुरणिन बनी औरते उनके हिस्से में भी आए कुछ काम, मसलन घर, परिवार और बच्चे समालना इस पर भी सुनना पड़ा उने ताना, कि एक ही काम है तुम्हारे दिने, भर भी ठीक से नहीं कर सकती अनिमाद